नमस्कार दोस्तों, game of bitcoin channel में आपका स्वागत है और ये है स्पेशल वीडियो दोस्तों Gary in London. दोस्तों अगर आप मेरा ट्विटर फॉलो करते हैं और अगर आपने मेरी कल की ट्वीट देखी होगी तो आपको पता चल गया होगा कि मैं लंदन में हूँ और मैं हुओबी की ट्रेडिंग समिट अटेंड कर रहा हूँ, क्योंकि ये मैंने फ़ोटोग्राफ वहाँ से ट्वीट करी थी। दोस्तों उसके बाद मैंने आपसे कुछ फ़ोटोग्राफ्स शेयर करी टेलीग्राम के ऊपर, हुओबी की टी शर्ट मिली है, वहाँ पे क्या चल रहा था, क्या एजेंडा है। तो अगर आप मेरे टेलीग्राम ग्रुप का पार्ट हैं तो आपको ये सारी फ़ोटोग्राफ्स और वीडियोस भी दिख गए होंगे। पर दोस्तों इसके अलावा अभी कोई नहीं जानता कि हुओबी की समिट के अलावा मैं दो और मीटअप्स, दो और इवेंट्स अटेंड कर चुका हूँ। उन सब के बारे में मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा, तो ये वीडियो ज़रूर एंड तक देखते रहिए। और दोस्तों जो भी मैं अपडेट शेयर कर रहा हूँ, जो भी फ़ोटोग्राफ्स हैं, पिक्चर्स हैं, वो सारी मेरे टेलीग्राम ग्रुप्स में मैं शेयर करूँगा। तो जो मैं आपको वीडियो में दिखा रहा हूँ उससे कहीं ज़्यादा कंटेंट और है, तो आप टेलीग्राम ग्रुप्स ज्वाइन करना मत भूलिए। लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में मिल जाएंगे। और साथ ही साथ मैं आपको यहाँ पे ये भी बताना चाहता हूँ कि दोस्तों गेम ऑफ बिटकॉइंस का सिर्फ टेलीग्राम ही नहीं, ये 10 जगह है जहाँ पे आप मुझसे कनेक्ट कर सकते हैं। यूट्यूब, Twitter, crypto alerts का ग्रुप, GOB की स्टीम कम्युनिटी, स्टीम के बारे में मैंने अलग से कम्युनिटी बनाई है, अलग से ग्रुप बनाया है, उसके लिए मैंने अलग से वीडियो भी बनाया है, उनको ज़रूर देखिए, वो आप ज्वाइन कर सकते हैं। स्टीमिट और डीट्यूब, फेसबुक का पेज है, फेसबुक का ग्रुप है, वेबसाइट है, स्प्रेडशीट है और डिस्कॉर्ड का ग्रुप है। और दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये अभी के नहीं, ये बहुत पुराने हैं। जब से मैंने अपना चैनल स्टार्ट किया है ये तब से ये ग्रुप्स भी साथ साथ चल रहे हैं। तो मैंने आप लोगों के साथ हर एक मीडियम पे कनेक्ट बनाने की कोशिश करी है, जिसमें जो भी कंफर्टेबल है, जो भी कोई प्लेटफॉर्म यूज़ करता है वो मुझसे उस प्लेटफॉर्म पे रीच आउट कर सकता है। तो दोस्तों ये लिंक्स ज़रूर चेकआउट करिए और मुझसे कनेक्ट करिए। अब दोस्तों हुओबी की ट्रेडिंग समिट के अलावा दो और इवेंट्स जो मैंने अटेंड करे हैं, एक किया है neo का मीटअप और दूसरा किया है Ian Balina का Crypto World Tour. तो अब आपके स्क्रीन पे जो फोटोग्राफ्स चल रही हैं, जो वीडियो चल रहे हैं, वो सारे इन मीटअप्स के, इन इवेंट्स की फ़ोटोग्राफ्स हैं और इससे कहीं ज़्यादा और हैं जो मैं इस वीडियो को अपलोड होने के बाद शेयर करूंगा अपने टेलीग्राम ग्रुप्स पे। तो दोस्तों मैं थोड़ा थोड़ा बता देता हूं कि आपको इन इवेंट्स में था क्या। तो हुओबी की जो ट्रेडिंग समिट थी जो मैंने कल अटेंड करी है, उसका एक एजेंडा था जिसमें उन्होंने हुओबी के बारे में बताया, हुओबी क्या काम कर रहा है। और दोस्तों सिर्फ हुओबी एक एक्सचेंज नहीं है, हुओबी के और बहुत सारे पार्ट्स हैं। हुओबी एक ऐसी कंपनी है जो तेज़ी से ग्रो कर रही है, 10 कंट्रीज़ में इनके ऑफिसेज हैं और $1 ट्रिलियन से ज़्यादा ट्रेडिंग की वॉल्यूम ये लोग जनरेट कर चुके हैं। इसके अलावा दोस्तों हुओबी लॉन्च कर रहा है क्वांट ट्रेडिंग। क्वांट ट्रेडिंग के बारे में अगर आप नहीं जानते तो गूगल कर सकते हैं। बेसिकली क्वांट ट्रेडिंग के ज़रिए आप हाई एंड ट्रेडिंग करते हैं, यानी कि आपकी जो ट्रेडिंग होती है वो लाइटनिंग स्पीड पे होती है और आपको जिन सिस्टम्स का एक्सेस होता है वो सिस्टम्स बेसिकली डिज़ाइन किए गए होते हैं ताकि एक भी ट्रेड मिस ना हो, वो स्प्लिट सेकेंड्स में हज़ारों ट्रांजैक्शंस एग्जीक्यूट कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों हुओबी लॉन्च कर रहा है अपना एलीट प्रोग्राम, इसके बारे में उन्होंने कुछ इन्फॉर्मेशन दी थी।
फ़िलहाल ये सिर्फ यूरोपियन कंट्रीज़ के लिए ही है। और ट्रेडिंग से रिलेटेड कुछ इन्फॉर्मेशन जो आपके साथ मैं धीरे धीरे शेयर करता रहूँगा। इसके बाद जो था दोस्तों वो था neo का मीटअप जो मैंने अटेंड किया था। अब neo के मीटअप में neo एज अ प्लेटफॉर्म के बारे में बताया गया और साथ ही साथ neo पे जो भी ICOs run हो रहे हैं, जो पिछले कुछ समय में आए हैं, जो फ़िलहाल चल रहे हैं, उन्होंने आके अपना प्रेजेंट किया प्रोजेक्ट। तो हर एक प्रोजेक्ट कम से कम 6 प्रोजेक्ट्स थे neo के जिन्होंने अपना प्रेजेंट किया, हर एक ने अपने बारे में बताया और अपना प्रोजेक्ट पिच किया। जो तीसरा इवेंट था दोस्तों वो था Ian Balina का Crypto World Tour. दोस्तों अगर आप Ian Balina नहीं जानते तो Ian Balina एक बहुत फेमस इन्फ्लुएंसर हैं Crypto की दुनिया में। इन्होंने स्टार्ट किया था ICOs में इन्वेस्ट करना और अब ये मिलियनेयर बन चुके हैं। और दोस्तों मैं पर्सनली Ian Balina को लास्ट अगस्त से फॉलो कर रहा हूँ। तब इनके यूट्यूब चैनल पे सिर्फ 2-3 हज़ार फॉलोअर्स हुआ करते थे और देखते ही देखते ICO investments में, ICO में इन्वेस्ट करके इन्होंने अपना पोर्टफोलियो इतना बढ़ा लिया है कि अब ये क्रिप्टो मिलियनेयर हैं। अब दोस्तों इन तीनों इवेंट्स में एक कॉमन चीज़ थी जो मुझे देखने को मिली। सबसे पहले तो जो प्रेजेंटर्स थे ऑब्वियसली उनका इंथुजियाज्म बहुत ज़्यादा था, Crypto से वो बहुत ज़्यादा जुड़े हुए हैं। पर साथ ही साथ जो अटेंडीज़ थे उनमें भी देखने वाला इंथुजियाज्म था। ये तीनों ही ऑडियंस बिल्कुल अलग थी। ट्रेडिंग वाले में इन्वेस्टर्स थे, जो neo का मीटअप था उसमें टेक्निकल क्राउड था, और जो तीसरा Ian Balina का था वो थे इन्फ्लुएंसर्स, फॉलोअर्स, आप और मेरे जैसे लोग और कुछ ऐसे लोग जिन्होंने अभी अभी Crypto में कदम रखा है। तो दोस्तों हर एक बंदा, चाहे वो बिगनर था चाहे एक्सपर्ट था, क्रिप्टो करेंसी को लेके, ब्लॉकचेन को लेके हर एक बंदा उतना ही एक्साइटेड था, उतना ही एंथुजियास्टिक था। दोस्तों अटेंड करने के बाद मुझे एक चीज़ रियलाइज़ हुई कि हम लोग नॉर्मली यूट्यूब पे वीडियोज़ देखते हैं, ओपिनियन सुनते हैं, न्यूज़ आर्टिकल्स पढ़ते हैं, सारा दिन कॉइन मार्केट कैप देखते हैं, ट्रेडिंग करते हैं, वो थोड़ा नैरो और लिमिटेड पर्सपेक्टिव बनता है। पर जब आप एक्चुअली में कॉन्फ्रेंसेज अटेंड करते हैं, जब आप लोगों से मिलते हैं, चाहे वो इन्वेस्टर हों, चाहे वो इन्फ्लुएंसर हों, चाहे वो टेक्निकल लोग हों जो ICOs run कर रहे हैं, प्रोजेक्ट्स रन कर रहे हैं, जब आप उनके साथ मिलते हैं, उनके साथ इंटरेक्ट करते हैं, तो आपको पता लगता है कि क्रिप्टो करेंसी की दुनिया वाकई में बहुत बड़ी है और बहुत तेज़ी से एक्सपैंड हो रही है। जितना भी मुझे एक्सपीरियंस मिला है ये इवेंट्स अटेंड करके, उसका मैं समरी में अगर आपको बताऊं तो वो यही है कि क्रिप्टो करेंसी बहुत अभी स्टार्टिंग फेज़ में है, ब्लॉकचेन अभी बहुत स्टार्टिंग फेज़ में है। ये इंडस्ट्री ऐसी है जिसने अभी बेबी स्टेप्स रखने शुरू किए हैं। अगर कोई कहता है कि क्रिप्टो करेंसी को, ब्लॉकचेन इंडस्ट्री को वो कंपेयर कर रहा है बिल्कुल स्टार्टिंग फेजेस ऑफ इंटरनेट, तो बिल्कुल सही कहता है, क्योंकि अभी ये इंडस्ट्री बिल्कुल स्टार्टिंग फेज़ में है। अभी बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो रिसर्च एंड डेवलपमेंट फेज़ में है, उसके कारण बहुत अपॉर्चुनिटीज़ डेवलप हो रही हैं। रोज़ आपको नई टेक्नोलॉजी देखने को मिलती है, रोज़ आपको आइटरेशंस मिलती हैं पिछले प्रोडक्ट पे, रोज़ आपको इंप्रूवमेंट्स मिलती हैं। एक टाइम ज़रूर दोस्तों ऐसा आएगा जब ये इंडस्ट्री की ग्रोथ जिस पेस पे अभी हो रही है वो थोड़ी बंद हो जाएगी, एक स्टैग्नेशन आ जाएगी, पर उसमें अभी काफ़ी टाइम है। तो हम लोग, आप लोग क्योंकि अब इस इंडस्ट्री में हैं, इसमें काम कर रहे हैं, तो मेरी अगर मानिए तो आप छोटे मोटे प्राइस फ्लक्चुएशन से, वॉलेटिलिटी से बिल्कुल भी हताश मत हो, अपना मूड उस पर मत डिपेंड करिए, क्योंकि इस इंडस्ट्री में बहुत सारी चीज़ें ऐसी हो रही हैं जिसके बारे में हमें कोई आइडिया ही नहीं है। तो हम जब डेली चार्ट्स देखते हैं और फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं कि बिटकॉइन का प्राइस गिरता जा रहा है या ट्रॉन का मेन नेट लॉन्च हुआ उसका प्राइस नहीं बढ़ा, कोई कॉइन बाइनेंस पे लिस्ट हो गया, शूट कर गया, हमारा जो अभी पर्सपेक्टिव है बहुत नैरो है और हम इसी में एंगेज रहते हैं। बट यहाँ पे मैं आपको ये कहूँगा कि आपको इस चीज़ से बाहर निकलना है, आपको एक third person eagle eye view लेना है, पूरी सिस्टम को, पूरी इकोसिस्टम को एक ऐसे पर्सपेक्टिव से देखना है जिससे आपको आइडिया होगा, जिससे आपको पता लगेगा कि ये दुनिया कितनी बड़ी है और इसमें कितनी सारी चीज़ें साइमल्टेनियसली चल रही हैं। और इसका बेनिफिट यह होगा कि जितने ज़्यादा आपको इसकी नॉलेज होगी, जितने ज़्यादा आपको इसके बारे में टेक्निकलिटीज़ पता लगेंगी, फंक्शनैलिटीज़ पता लगेंगी, उतना ज़्यादा आपका खुद का कॉन्फिडेंस आएगा crypto करेंसी में। crypto करेंसी की जैसे मैं आपको कहता हूँ कि सिर्फ एक बाय प्रोडक्ट है, मेन चीज़ है ब्लॉकचेन, और ब्लॉकचेन पे जो इनोवेशंस हो रही हैं, ब्लॉकचेन पे जो डेवलपमेंट हो रही है, अगर वो इसी पेस पे बढ़ती रही, उसी पेस पे उसमें इनोवेशंस होती रही, तो crypto करेंसी तो ऑटोमेटिकली बढ़ेगी ही बढ़ेगी, क्योंकि crypto करेंसी ब्लॉकचेन का एक बाय प्रोडक्ट है। ब्लॉकचेन crypto करेंसी से नहीं बनती, crypto करेंसी ब्लॉकचेन से बनती है। इस चीज़ को आपको समझना पड़ेगा और इस एंगल से आपको इन्वेस्टमेंट्स करनी है, इस एंगल से आपको कॉइन ढूंढने हैं कि कौन से ऐसे कॉइन्स हैं, उनके पीछे ऐसी क्या टेक्नोलॉजी है जिससे उनकी वैल्यू बढ़ रही है। मार्केट में हाइप में कभी मत आइए, हमेशा फंडामेंटल्स और टेक्निकलिटीज़ में इन्वेस्ट करिए। बिल्कुल उसी तरीके से जैसे स्टॉक मार्केट में इन्वेस्टमेंट्स होती हैं। कॉइन्स को आप फेस वैल्यू पे मत लीजिए, मार्केट डिमांड पे मत लीजिए, उसके अंडरलाइंग टेक्नोलॉजी पे जाएंगे, क्योंकि अल्टीमेटली वही चीज़, वही कॉइन सर्वाइव करेगा जो सबसे ज़्यादा इनोवेट करेगा, जो सबसे ज़्यादा नई चीज़ मार्केट में लेके आएगा। दोस्तों जैसे कि मैंने कहा कि भगवान की दया से मैं जो ये कॉन्फ्रेंसेस अटेंड कर पाया हूँ, इससे मुझे बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिली हैं, तो आपसे मैं धीरे धीरे शेयर करता रहूँगा। और काफ़ी सारी ऐसी चीज़ें हैं, छोटी छोटी टिप्स हैं जो मैं आपसे टेलीग्राम ग्रुप पे ही शेयर कर पाऊँगा, क्योंकि उसके लिए वीडियो बनाना पॉसिबल नहीं है। तो एक बार फिर से टेलीग्राम ग्रुप ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए। अब दोस्तों एज अ यूट्यूबर आपके साथ मैंने ये पहले भी शेयर किया था कि यूट्यूबर को सिर्फ तीन चीज़ें चाहिए होती हैं, लाइक चाहिए होते हैं, शेयर चाहिए होता है और कमेंट चाहिए होता है। बेसिकली एंगेजमेंट चाहिए होती है अपने यूट्यूब चैनल पे, क्योंकि जितनी ज़्यादा आप लोग एंगेजमेंट करेंगे उतना ज़्यादा यूट्यूबर मोटिवेट होता है, उतनी ज़्यादा मोटिवेशन मिलती है आपके साथ और क्वालिटी कंटेंट शेयर करने का। और दोस्तों मैं भी कोई अलग नहीं हूँ, मुझे भी वही चीज़ें चाहिए। जितना ज़्यादा मेरे यूट्यूब चैनल पे इंटरेक्शन होगी, जितना ज़्यादा आप मेरे साथ एंगेजमेंट करेंगे, उतना ज़्यादा ही मुझे मोटिवेशन मिलेगी आपके साथ और ऐसा कंटेंट शेयर करने के लिए। अब होता क्या है कि अगर कोई ऐसा क्वालिटी कंटेंट आता है और उसको अगर रीच नहीं मिलती, अगर मैं शेयर करता हूँ और वो कोई स्प्रेड नहीं होता, लोग उसे देखते नहीं है, तो मैं बेसिकली डीमोटिवेट हो जाता हूँ, क्योंकि मुझे वो इंसेंटिव ही नहीं मिलता कि जिसके कारण मैं वो चीज़ शेयर करूँ। तो अगर आपको ऐसा लगता है कि आपके एक लाइक एक शेयर से क्या होगा, तो दोस्तों ऐसा बिल्कुल मत सोचिए। जितने ज़्यादा लाइक्स होंगे, जितने ज़्यादा शेयर होंगे, उतनी ज़्यादा एंगेजमेंट होगी, क्योंकि मेरे लिए देखने की चीज़ वही है कि मेरी पोस्ट में एंगेजमेंट कितनी हो रही है, उसकी कितनी रीच हो रही है। अब जैसे जैसे चैनल बढ़ेगा आपके साथ और क्वालिटी कंटेंट शेयर करने की कोशिश करूंगा। आपने खुद ही चैनल पे नोटिस किया होगा कि जैसे जैसे सब्सक्राइबर्स बढ़ रहे हैं वैसे वैसे मैं आपके लिए और नई नई चीज़ें लेके आता जा रहा हूँ और नई नई चीज़ें आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ। 180 वीडियोज़ दोस्तों मैं आपके लिए ऑलरेडी बना चुका हूँ और हर एक टॉपिक से रिलेटेड है। हर एक वीडियो को मैंने प्लेलिस्ट में कैटेगराइज किया हुआ है, तो अगर आपको कोई भी टॉपिक से स्पेसिफिक रिलेटेड वीडियो देखना है तो आप उस प्लेलिस्ट में जाके वो देख सकते हैं। तो दोस्तों यकीन मानिए जैसे जैसे चैनल ग्रो होगा आपके लिए 100% मैं नई नई और चीज़ें लेके आता रहूँगा। मेरे पास अभी बहुत सारा मटेरियल है जो मैं वेट कर रहा हूँ कि जब मेरे वो माइलस्टोन्स रीच होंगे, जब वो सब्सक्राइबर बेस बढ़ेगा, उस टाइम पे मैं आपके साथ वो शेयर करूँगा। और कितना जल्दी वो आपके साथ शेयर होता है वो डिपेंड करेगा कि आप लोग मेरी कितनी मदद करते हैं चैनल को ग्रो करने में। तो दोस्तों ये था मेरा आज का वीडियो। अब आपका क्या ओपिनियन है, आपके कमेंट्स मेरे साथ ज़रूर शेयर करिए। मैं आपसे अगले वीडियो में मिलता हूँ, तब तक के लिए have a safe investment.